नमस्कार दोस्तो आज मैं आपको दुनिया के 5 सबसे खतरनाक एरपोर्ट के बारे में बताने जा रहा हूँ जिनके बारे में जानकर आप चोक जाओगे अगर आपको भी हवाई जाज में सफर करना पसंद है तो भूलकर भी इन जगे पर ना जाए क्योंकि हो सकता है कि आप इन जगे से वापस लोड करना आ पाए साबा एरपोर्ट ये एरपोर्ट निदरलेंड के एक छोटे से टापू पर बना हुआ है जो दुनिया का सबसे खतरनाक एरपोर्ट माना जाता है जिसका कारण है इस एरपोर्ट के ट्रेक की लंबाई जो काफी छोटी है जिसकी वज़े से यहाँ पर दुरगटना होने की संभावना बढ़ जाती है अगर आपने सई समय पर टेक ओफ नहीं किया तो हवाईजाज सिधा समुंदर में गिर जाएगा इसे मोट की हवाईपटी से ठकराते हुए भी बच गया यही वज़े कि इस एरपोर्ट को दुनिया का सबसे खतरनाक एरपोर्ट माना जाता है दोस्तों आपकी क्या राय है हवाईजाज और ट्रेन में से सबसे खतरनाक सफर किसका होता है कमेंट बोक्स में जरूर बताएं अगाती एरपोर्ट यह समुंदर के बीचो बीच बना हुआ है और इसकी साइज दूसरे एरपोर्ट के रनवे से काफी छोटी है जिस वज़े से यहां पर सिर्फ छोटे हवाईजाज ही उतर सकते हैं अगर कोई भी पाइलेट एक छोटी सी भी गलती करता है तो हवाईजाज में बेटे लोगों को सिर्फ भगवानी बचा सकता है प्रिंसेस जूलियाना एरपोर्ट क्या हो अगर आपके सिर्के बिल्कुल उपर से कोई हवाईजाज निकल जाए ऐसा अनूबव आप इस एरपोर्ट पर जाकर ले सकते हो क्योंकि यह एरपोर्ट बीच के बिल्कुल नजदीक मोजूद है जिस वजे से जब भी कोई हवाईजाज यहां पर उतरता है तो वो लोगों के बिल्कुल नजदीक से ओकर गुजरता है यही कारण एकी लोग डरका सामना करने इस बीच पर एक बार जरूर जाते हैं दोस्तों क्या आपने कभी हवाईजाज में सफर किया है कमेंड बोक्स म जादा होने के कारण यहां पर हवाई पट्टी पाइलेट को दिखाई नहीं देती जिसके वजे से दुरगटना होने का खत्रा और बढ़ जाता है दोस्तों अगर आप चाते हो कि मैं इस वीडियो का सेकिंड पार्ट लेकर आऊं तो इस वीडियो पर साथ अजार लाइक औ और एक हजार कमेंट दे दीजिए और इस वीडियो के नीचे एक लाल बटन है उस पर क्लिक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाजपली सब्सक्राइब करना ना भूले